Hello students, I am Lakshmi Yadav, your science teacher. Today we will discuss about one more topic of chapter 5th. The name of topic fruit and seeds and dispersal of seeds. पहले हम फ्रूट और सीड्स के बारे में रीड करेंगे, फल और बीजों के बारे में। To us pollen look like a powdery mass. हमें पराग एक भुरभुरा समूह की तरह दिखते हैं। But it contains tiny particles called pollen grain. लेकिन इसमें परागकण नामक छोटे कण होते हैं। After pollination pollen grains join up with ovules and then the ovules turn into seeds. परागण के बाद पराग के कण ओव्यूल्स अंडे या बीजाणु के साथ जुड़ जाते हैं और फिर अंडाणु बीज में बदल जाते हैं। The ovary grows into the fruits and the petals and sepals fall off. अंडाशय जो होता है वो फल में बढ़ता है और पंखुड़ियाँ और बाहदल सिपल्स गिर जाते हैं। फिर देखिए आगे, the next problem that a plant faces is how to disperse spread its seeds. अगली समस्या जो एक पौधे सामना करते हैं वह यह है कि बीज को कैसे फैलाना है। Why should a plant disperse its seeds? एक पौधे को अपने बीज क्यों फैलाने चाहिए? If it did not all the seeds would fall right under it. यदि ऐसा नहीं होता तो इसके तहत सभी बीज गिर जाते। Then all the baby plants would be cramped in a small space and would have to compete with each other and the parent plants for water, air and sunlight. तब सभी शिशु पौधे को एक छोटी सी जगह में बंद कर दिया जाए और पानी, हवा और धूप के लिए एक दूसरे और पेरेंट्स पौधे के साथ प्रतिस्पर्धा करनी होगी। None of them would have enough of the things a plant needs to survive, remain alive. उनमें से किसी के पास चीज़ पर्याप्त नहीं होगी जिससे एक पौधे को जीवित रहने की आवश्यकता होती है। उसके बाद हमारा Dispersal of seeds यानी कि बीजों का फैलाव, बीज को कैसे फैलाते हैं या कैसे फैलाया जाता है वो देखेंगे। Once again animals come to the aid of plants. एक बार फिर जानवर पौधे की सहायता के लिए आते हैं। इससे पहले हमने पढ़ा था पॉलिनेशन की एनिमल एनिमल्स जो होते हैं वो फ्लावर्स में कैसे पॉलिनेशन करते हैं। अब देखते हैं कि वो सीड का डिस्पर्सल कैसे करते हैं। Some help in dispersing seeds because they love to eat fruits. कुछ बीज फैलाने में मदद करते हैं क्योंकि उन्हें फल खाना बहुत पसंद है। While others get tricked into doing it. जबकि अन्य इसे करने में छल या बरगलाया करते हैं।
Wind and water are other helpers of plants in the matter of seed dispersal. हवा और पानी बीज फैलाव के मामले में पौधे के अन्य सहायक हैं, हेल्पर्स हैं, यानी कि एनिमल्स के साथ साथ हवा और पानी द्वारा भी सीड्स को डिस्पर्सल किया जाता है। आगे देखिए, birds, bats, elephants, monkeys and apes, chimpanzees, orangutans etc are some animals that help disperse seeds. पक्षी, चमगादड़, हाथी, बंदर और वानर से चिंपैंजी और वन मानुष आदि कुछ जानवर हैं जो बीज को फैलाने में मदद करते हैं। They eat the fruit and throw away the seeds और eat the whole fruits and excrete the seeds. ये फल खाते हैं और बीज को फेंक देते हैं या पूरा फल खाते हैं और बीज को बाहर सिक्रीट करते हैं, निकालते हैं। This way the seeds travel far away from the parents plant. इस तरह बीज पेरेंट्स पौधे से बहुत दूर निकल जाते हैं। Second point, other animals become couriers unknowingly. अन्य जानवर अनजाने में कोरियर करते हैं या दूत बन जाते हैं, यानी सीड्स को ले जाते हैं। The fruits and seeds of some plants have spikes or hooks that get attached to an animal's fur or feathers or even to our clothes, bag, shoes, etc. अन उसके बाद क्या होता है, कुछ पौधे के फलों और बीजों में हुक के लिए स्पाइक्स, कीले या अनाज की जो बाल होती है, होते हैं, जो किसी जानवर के फर या पंख या यहाँ तक कि हमारे कपड़े, बैग, जूते आदि से जुड़ जाते हैं। Later they are brushed off by the animals. बाद में इन्हें जानवर द्वारा ब्रश कर दिया जाता है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ सीड्स आपको दिखाई गई हैं। फर्स्ट देखिए, some seeds have spikes that stick to the fur of और फीदर ऑफ एनिमल्स। कुछ बीजों में स्पाइक्स यानी कांटेदार या बालीदार होते हैं कुछ कुछ बीज जो जानवरों के रोएँ या पंख में चिपके रहते हैं। दूसरा है, some seeds have fluffy hair that help them fly in the wind. कुछ बीजों में रोएदार बाल होते हैं जो उन्हें हवा में उड़ने में मदद करते हैं, तो ये उड़ के भी एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। अगला है, some plants produce pods that burst open when ripe to throw seeds far away. कुछ पौधे फली उत्पादित करते हैं जो बीज को दूर फेंकने के लिए पकने पर खुलते हैं। अब रिप पॉड्स मतलब क्या होता है? पकी हुई फली, और ब्रूस्ट पॉड मतलब होता है फूटी फली। आप फिगर में भी देख सकते हैं पकी हुई फली और फूटी हुई फली। इसके बाद हमारा अगला पॉइंट है some seeds have wings, feathery tails और fluffy hair all over to help them fly in the wind. कुछ बीजों में पंख, परदार पूंछ या रोएदार बाल हैं जो उन्हें हवा में उड़ने में मदद करते हैं। अगला है aquatic plant produce light seeds that can float easily and be carried by water. जलीय पौधे हल्के बीज उत्पादित करते हैं जो आसानी से तैर सकते हैं और पानी द्वारा ले जाया जा सकता है। ट्रीज ग्रोइंग नियर रिवर्स और in coastal areas also depend on water for the dispersal of their seeds. नदियों के पास या तटीय क्षेत्रों में उगने वाले पेड़ भी अपने बीजों के फैलाव के लिए पानी पर निर्भर होते हैं। One example is the coconut tree. एक उदाहरण नारियल का पेड़ है। Coconuts can float in the sea because they are hollow insides. नारियल समुद्र में तैर सकते हैं क्योंकि वे अंदर खोखले होते हैं। Their hard cover and husk protect the seed inside from the salty water. इनका कठोर आवरण और छिलका बीज को खारे पानी से बचाते हैं। अब फिर अगला पॉइंट है some plants are quite independence. कुछ पौधे काफ़ी स्वतंत्र होते हैं। Their fruits are pods which explode when they are ripe throwing the seeds far away. इनके फल फलीय होते हैं जो पके होने पर फट जाते हैं, बीज को दूर फेंक देते हैं। तो ये रहा आपका Dispersal of seeds, यानी सीड्स कैसे डिस्पर्सल होते हैं, एनिमल द्वारा, विंड और वाटर के द्वारा भी सीड्स का डिस्पर्सल होता है।